आपको तो पता है मैं हर वो बात जो आप अपने घर के ड्राइंग रूम में भी कहते हुए घबराते हैं, मैं टीवी पे कहता हूं। गणित करके, हिंदी में जिसको कहते हैं ना, पचास पचास वजरा की फौजी जफर मौज हमारे सीनों पर मूंग डल रही है, तो फिर आप लोग क्या भजिया तलने के लिए आए? विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, और खुद आप चने की दाल का हलवा खाएंगे।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media guardian की एक खबर के बारे में बात कर रहा है, जिसमें guardian जो ब्रिटेन का एक अखबार है उसने लिखा है कि pakistan में कैसे इमरान खान महंगाई के ज़रिए गरीबों को कुचल रहा है। तो pak media कह रहा है कि महंगाई पर हम जो इतने महीनों से चिल्ला रहे थे, अब ब्रिटेन तक उसकी आवाज़ पहुंच गई है और ब्रिटेन भी कह रही है कैसे pakistan में महंगाई बेकाबू हो रही है और इमरान खान को इसकी खबर तक नहीं है। इमरान खान को लगता है कि pakistan दुनिया में सबसे सस्ता देश है और यहाँ पे इतनी महंगाई नहीं है जितनी दूसरे देशों में है। तो यहाँ पे इस पे pakistani media इमरान खान को लताड़ रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
बरतानवी जरीदा, वो जरीदा उस मुल्क से निकलने वाला जरीदा जिससे हमने अपने मसीहा को मस्तार लिया, जिससे हमने वर्ल्ड कप जीतने की शक्ति उनमें दी, और उसके बाद फिर इस शक्ति ने जो हमारी भक्ति की ऐसी तैसी की, मतलब वो तो तारीख है, वो तो तारीख है। बरतानवी जरीदे guardian से अब कौम यूथ खफा दिखाई देगी। लिखा है Imran Khan is crushing the poor, यानी इमरान खान गरीबों को कुचलने की कोशिश कुचल रहे हैं। ये उसे एक दावे की भी नफी है जिसमें जब मसीहा से कहा जाता है कि महंगाई हो गई है तो वो मुझे मालदीप, अलजायर, ब्राज़ील, नमीबिया और पता नहीं कौन कौन सी ऑल फॉल ऊल जलूल जगहों के नाम बता करके और बोर करते हैं। अवाम को सर्दियों में गैस की बंदिश का तोहफा मिल रहा है जनाबे वाला। अब आपको शुक्रिया के साथ दिन में तीन मरतबा, सुबह, दोपहर, शाम, गैस जैसे ही आ जाए आप पर लाजिम है कि आपने अपने दिल पे हाथ रख करके कहना है घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। इससे रोटी भी जल्दी पकेगी, खाना भी लजीज बनेगा और इमरान खान साहब का इकबाल भी इंशाअल्लाह ताला बुलंद होगा। अब अजीब सी बात हुई है। अब आप देखिए, वो एक आदमी वो एक आदमी जिसके नाम के आखिर में खान लगता है, शुरू का नाम आप खुद ही पता कर लेंगी कौन है। जब मैं कह रहा हूं कि चमचा ब्रिगेड का सुरखेल, तो जाहिर है कि बात तो वाज़ेह हो ही गई। उनका एक ट्वीट मेरे सामने, पूरा ट्वीट नहीं पढ़ूंगा, मुख्तसर बात आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत की हौसला अफजाई से अब मैं थकने लगा हूं।
ये नहीं बता रहे कि शायद रकम कम पड़ गई है, शायद अब हुकूमत के दिन पूरे हो गए या शायद अब इशारा मिलना बंद हो गया है। घुमा फिरा के कह रहे हैं, लेकिन मैं खोल करके बयान कर देता हूं। आपको तो पता है, मैं हर वो बात जो आप अपने घर के ड्राइंग रूम में भी कहते हुए घबराते हैं, मैं टीवी पे कहता हूं।
कि भाई जो हम फलाई काम कर रहे हैं या जो हमने एक सौ बीस अरब का अभी टारगेटेड सब सब्सिडी का लेटेस्ट अभी जो प्रोग्राम दिया है,
एक सौ बीस अरब रुपए की ये रकम आवाम के गम गुस्से को कम करने में कतई मुआविन मददगार साबित नहीं हुई। आप ही की एक हस्ती जिनका ताल्लुक पी टी आई से था, जिनका ताल्लुक पी टी आई की सोशल मीडिया यानी चमचा ब्रिगेड से था, उनका ट्वीट जिसमें उन्होंने बाकायदा गणित करके, हिंदी में जिसको कहते हैं ना, हिंदी का लफ्ज है लेकिन कैलकुलेशन करके ये बताया था कि फी बंदा हमें सौ डेढ़ सौ रुपए से ज्यादा का रिलीफ नहीं मिला। सिद्दीकुल फारूक साहब के पास जाऊंगा। बहुत ही खतरनाक गोया सूरत हाल गार्डियन ने दिखा दी है। ये किस मुल्क के बारे में बात कर रहा है?
बड़ी मेहरबानी। आप जरा थोड़ा सा ना दिल पे हाथ रख के मेरी बात सुने। आप यार सिद्दीकी साहब दस हज़ार किलोमीटर दूर के गार्जियन की खबर दे रहे हैं। मैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने लगा हूँ। रोज़नामा रूहानी मरकज़ बनी गाला, आपको पता ही नहीं है जो आज उन्होंने अपनी कोर कमेटी को बताया है, पाकिस्तानी रुपया और डॉलर बराबर हो गए हैं, यानी सौ रुपये और सौ डॉलर मिलते हैं जाएं मार्केट में।
है?
चीनी दस रुपये किलो और आटा पाँच रुपये किलो हो गया है। और जनाब फिर आपको बताऊं कि दो करोड़ रोज़गार जो हैं उसके मौक़े पैदा हो गए हैं।
हो गए।
अमेरिका, बरतानिया, ये फ्रांस मिन्नतें कर रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते हमारे बेरोज़गारों को रोज़गार दे दो।
हम्म
और ये इमरान खान के जो कोर कमेटी वाले हैं ये लोगों को बता ही नहीं रहे। क्यों नहीं बताते?
क्यों नहीं बता मैडम? खान साहब की हैंडसम, सादिक और अमीन और वलवला अंगेज क़यादत में अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हज़ार हा शुक्र है कि हमें चीनी जो है वो एक सौ साठ रुपये मुयस्सर है। अंडे हम पूरे तशक्कुर के साथ, पूरे फ़ख्र के साथ, इत्मीनान के साथ दो सौ रुपये खरीद रहे हैं, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब घर से कोई बच्चा अंडा लेने अकेले नहीं निकलता, उसके साथ कोई ना कोई बड़ा ज़रूर होता है। कहीं एक दर्जन अंडे कोई छीन के ले गया तो फिर इमरान खान को सलावातें सुननी पड़ती हैं मोहल्ले में। मैडम मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, सर्दियों में गैस के अलावा और किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है एक आम आदमी को अय्याशी के लिए? और अल्लाह का शुक्र है आपने उसको उस शुक्रिया से भी महरूम कर दिया।
ये थोड़ी बर्दाश्त करनी पड़ेगी।
नहीं बर्दाश्त तो मैडम ये बात ना कीजिएगा, ये मैं खुदा की कसम बर्दाश्त नहीं करूंगा।
इंशाअल्लाह ये विद इन ये कपल ऑफ मंथ्स ये बेहतरी की तरफ जाएगा।
मतलब पेट्रोल की कीमत मैं बर्दाश्त करूं, मेरा वजीर आजम क्या बर्दाश्त कर रहा है? गुर्बत एक आम आदमी बर्दाश्त करे, मेरा वजीर आजम हवाओं में उड़ रहा है। पेट्रोल बहरान एक आम आदमी बर्दाश्त करे, अद्वियात बहरान एक आम आदमी बर्दाश्त करे, पचास पचास वज़रा की फौजी जफर मौज हमारे सीनों पर मूंग डल रही है, तो फिर आप लोग क्या भजिया तलने के लिए आए? With all due respect, please pardon me using these words. आप लोग सब हमारे ऊपर डाल करके और खुद आप चने की दाल का हलवा खाएंगे।
नूरुल आरिफीन, आपसे ये जो पहले दो हुकूमतें थी ये सिर्फ
जी मुझे इजाज़त दें।
मैडम पहले दो हुकूमतें गई, उनको हमने
इन्होंने कौम को लॉलीपॉप दिए हुए थे, कर्जे लेके तो उससे सब्सिडी
बस खत्म हो गई।
उनको हमने
देते थे।
थे, फिर उस सब्सिडी
उनको हमने रवाना कर दिया। आप एक
फिर वही बात।
को पूरा करने के लिए मजीद कर्जे लेते थे।
मुंतखब हुकूमत है, आप फिर पहली हुकूमतों के ऊपर।
दो साल तो हमें कोविड से लड़ते हुए गुजर गए हैं, फिर डेंगू से लड़ते हुए गुजर गए हैं। आप देखें कि कितनी बेहतरीन तरीके से
अब डेंगू आ गया, इससे पहले कि कोई नई बीमारी ईजाद करके
नूरुल आरिफीन
हुकूमत ने इन दो
और उसका सेहरा भी
साहब।
चीज़ों का, का, का जो है उसको कंट्रोल में लेके रखा है।
इमरान खान के सर दे दिया जाए। नाजरीन, प्रोग्राम वाइंड अप, अब कोई गुफ्तगू नहीं हो सकती।
चले दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pakistani media ने इमरान खान को यूके से इसलिए जोड़ा क्योंकि इमरान खान pakistan से पहले यूके में रह रहा था और यूके में बैठ के इमरान खान ने ये भी माना था कि यूके में कैसे उसने क्रिकेट में बैटिंग की थी। वो एक अलग कहानी है जिसमें इमरान खान ने माना था कि उसने क्रिकेट में बैटिंग भी की है और उसने यूके में ये हरकतें की थी, तो इसीलिए pakistani media ने इमरान खान को यूके से जोड़ा। और pak media ने यह भी सही कहा कि इमरान खान से जब पूछा जाता है कि pakistan में महंगाई हो रही है तो इमरान खान कहता है कि देखिए अमेरिका में तो pakistan से ज़्यादा महंगाई है, पर इमरान खान ये कभी नहीं कहता कि अमेरिका की इनकम pakistan से करीब चालीस गुना ज़्यादा है पर कैपिटा इनकम। तो ये इमरान खान नहीं बोलता, वो कहता है कि pakistan से अमेरिका में महंगाई ज़्यादा है, इसलिए आप pakistan में महंगाई बर्दाश्त कीजिए और मेरा शुक्रिया कीजिए कि pakistan इतना सस्ता कैसे है अमेरिका से। तो ये हरकत इमरान खान करता है। और pak media ने यह भी सही कहा कि इमरान खान इस बार सर्दियों में gas crisis भी बनाने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि सर्दियों के लिए इमरान खान ने जितनी गैस या एल एन जी की ज़रूरत है वो उसने नहीं खरीदी, क्योंकि उसने बहुत देर लगा के ऑर्डर दिया और जब ऑर्डर दिया तब उसने ऐसी कीमत लगाई कि उस कीमत पे कोई भी उसे बेचने के लिए pakistan को तैयार नहीं है। तो इसलिए इस बार pakistan में गैस भी नहीं मिलेगी इमरान खान के नए pakistan में। और pak media ने जो कहा कि अब इमरान खान के चमचे भी इमरान खान के खिलाफ जा रहे हैं, तो पहले इमरान खान के ज़्यादातर जो चमचे हैं वो असल में इमरान खान के चमचे नहीं है, वो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट मतलब कि पाकिस्तानी आर्मी के चमचे हैं। और जब पाकिस्तानी आर्मी का हाथ इमरान खान के सर के ऊपर से उठना शुरू होगा तो वो चमचे भी इमरान खान के खिलाफ होते जाएंगे। तो अभी इमरान खान और पाकिस्तानी आर्मी के बीच झगड़ा चल रहा है, तो इसलिए उनके चमचे भी इमरान खान के खिलाफ धीरे धीरे जा रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि इन चमचों को फिक्र है कि पाकिस्तानी आम पाकिस्तानियों की ज़िंदगी ख़राब हो रही है, इनको ये फिक्र है कि पाकिस्तानी आर्मी का हाथ इमरान खान के ऊपर से हट रहा है, तो इसलिए वो चमचे इमरान खान के खिलाफ जा रहे हैं। इसका महंगाई से कोई रिश्ता नहीं है।
और इमरान खान के मंत्री ने जो कहा कि हमने एक सौ बीस अरब रुपए का रिलीफ दिया है, तो उस रिलीफ को अगर हम हर बंदे के हिसाब से देखें तो इमरान खान ने हर बंदे को सालाना हज़ार रुपये दिया है, गरीब बंदे को, सबको नहीं, तो सालाना हज़ार रुपये। और इमरान खान ने पेट्रोल की कीमत तीन हज़ार रुपये पर बंदा बढ़ा दी है, तो इमरान खान ने पाकिस्तानियों को तीन हज़ार रुपये का चूना लगा के हज़ार रुपये वापस किए हैं। ये कैसा रिलीफ है? तो ये है इमरान खान का एक सौ बीस अरब का पैकेज। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि इमरान खान जो बोलता है कि पाकिस्तानी होगा कि महंगाई बर्दाश्त करो, तो इमरान खान पहले महंगाई बर्दाश्त क्यों नहीं करता? इमरान खान खुद कहता है कि मेरे दो लाख महीने के तनख्वाह से घर नहीं चलता, और वो कहता है कि जिसकी तनख्वाह महीने में बीस हज़ार है वो अपना घर चलाए और शिकायत करनी बंद करे। तो ऐसी हरकत अगर इमरान खान करेगा तो चुनाव के बाद इमरान खान की हालत क्या होगी, ये मुझे आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.